नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 12 फरवरी 2022 के डेली न्यूज एनालिसिस में आपका स्वागत है। आज की डेट में जो पहली वाली न्यूज है, do not spread things to a larger level. Supreme Court ने क्या बोला है हिजाब रो को लेके, इसके रिस्पेक्ट में मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, आपको मिल भी चुकी है, आप देख लीजिए मेरे वीडियो सेक्शन में। इस वीडियो से जस्ट पहले मैंने वही वीडियो अपलोड की है। इसके अलावा और कौन-कौन सी हम लोग न्यूज आज डिस्कस करने वाले हैं, तो भैया चार धाम प्रोजेक्ट के ऊपर जो एक पैनल बनाया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, इसके जो हेड थे रवि चोपड़ा जी, इन्होंने यहां पर रिजाइन कर दिया है। और रिजाइन करते वक्त ओपनली इन्होंने ये बोला है कि भाई देखो, हिमालय का डेसिक्रेशन हो रहा है, हिमालय को तबाह किया जा रहा है, हिमालय निस्त नाबूद किया जा रहा है, इस प्रकार के स्टेटमेंट्स दिए हैं। मतलब काफी आप कह लो सेंसिटिव स्टेटमेंट्स है इनका ये बोलना है कि हिमालयाज बर्बाद हो जाएंगे। Let's see ये न्यूज क्या है। दूसरा, तालिबान के लगभग साढ़े तीन बिलियन डॉलर खा गया कौन? अमेरिका, ऐसा बोला जा रहा है। देखिए, अफगानिस्तान के फॉरेन एसेट्स लगभग सेवन बिलियन डॉलर के यूएस के बैंक में पड़े हुए थे। इन सेवन बिलियन डॉलर्स में से यूएस ने अनाउंस किया कि 3.5 बिलियन डॉलर वो अफगानिस्तान के लोगों को देंगे और बचे 3.5 बिलियन डॉलर 9/11 के जो विक्टिम्स थे, उनके जो किथ एंड किन है, उनके जो बाकी फैमिली मेंबर्स हैं, उनको हर्जाने की तरह दिया जाएगा। हालांकि हर्जाना किसको कितना मिलेगा ये यूएस की सरकार नहीं डिसाइड करेगी, फेडरल कोर्ट डिसाइड करेगी आपकी यूएसए की। तो ये न्यूज क्या है इसको देखेंगे। फिर इंडो पैसिफिक में ओवरऑल एक दूसरे के साथ मिलकर इंटीग्रेटेड डिफेंस को यहां पे यूएसए इंप्लीमेंट करने की कोशिश करेगा। इंडो पैसिफिक में इंटीग्रेटेड डिफेंस का कंसेप्ट क्या है इसको हम समझेंगे। फिर इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन से रिस्पेक्ट में कुछ डाटा निकल के आ रहा है, ये डाटा क्या है आपके दिसंबर के महीने का, इस डाटा को यहां पे खंगालने की कोशिश करेंगे। फिर MILAN 2022 नेवल एक्सरसाइज विशाखापट्टनम में चालू हो रही है, ये क्या है इसको देखेंगे। फिर right to education institution, right to education act, इस एक्ट ने क्या बोला है कि भाई जो भी प्राइवेट स्कूल है उसमें एक परसेंटेज ऑफ सीट रिजर्व्ड होंगी गरीब बच्चों के लिए। लेकिन ओवरऑल इस RTE एक्ट का एक सेक्शन बोलता है कि ये चीज अप्लाई नहीं होगी मदरसा के ऊपर, वैदिक पाठशालाओं के ऊपर, मतलब वो स्कूल है जो रिलीजियस एजुकेशन दे रही है वहां पे RTE एक्ट लागू नहीं होगा। अब इसके लिए एक प्लिया, एक पिटीशन गई सुप्रीम कोर्ट में कि भाई आप RTE एक्ट को इन वैदिक पाठशालाओं और मदरसा में भी लागू करो, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यहां पे इंटरवीन करने से मना कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि हम डायरेक्टली इस मैटर को टेकअप नहीं करेंगे, अगर आपको चाहिए तो आप हाई कोर्ट में जा सकते हो, हाई कोर्ट के डिसीजन के अगेंस्ट अपील में हमारे पास आ जाना। तो ये न्यूज है हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आज वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, एडमोनिश। एडमोनिश का मतलब होता है वॉर्न और रेप्रीमांड समवन फर्मली, किसी को कोई चीज करने से रोकना और सॉलिड तरीके से रोकना, उससे बोलना कि नहीं भाई ये चीज गलत है इसको मत करो। जैसे सेंटेंस में ही admonish the people against the evil of such practices.
मतलब कि उसने लोगों को बताया कि ये जो प्रैक्टिसेस हैं ये इविल हैं, ये गलत है, इनको मत करिए। मतलब लोगों को उसने वार्न किया कि ये सब चीजें मत करिए, अच्छा नहीं है। तो एडमोनिश करना यहाँ पे हो गया। फिर he admonished him to drink no more than one glass of wine, मतलब उसने उससे बोला कि एक ग्लास ऑफ वाइन से ज्यादा मत पियो, ज्यादा पियोगे तो तुम्हारी सेहत के लिए खतरनाक है। तो ये होता है एडमोनिश का मतलब। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है कर दीजिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पे आपको ये लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी, so please join the Telegram group. If possible for you please click the join button. आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है, तो click the join button if you can. तो ये न्यूज है, index of industrial production growth slow to 0.4% in December. देखिए इंडिया की जो इंडस्ट्रियल रिकवरी है, इंडस्ट्रियल सेक्टर में जो ग्रोथ है वो दिसंबर में हुई है भाई 0.4% ईयर ऑन ईयर। मतलब कि दिसंबर 2020 के रिस्पेक्ट में दिसंबर 2021 में जो ग्रोथ हुई है वो केवल 0.4% की हुई है। और जो मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी है ये 0.1% कम हुई है। ये इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का जो लेटेस्ट डाटा निकला है वो बताता है। इलेक्ट्रिसिटी का आउटपुट 2.8% बढ़ा है दिसंबर 2021 में दिसंबर 2020 से कंपैरिजन में। ये कंपैरिजन दिसंबर 2021 का दिसंबर 2020 से है, ये याद रखिएगा। माइनिंग एक्टिविटी 2.6% बढ़ी है। जो कैपिटल गुड्स का आउटपुट है वो 4.6% घटा है। अब आप बोलोगे सर कैपिटल गुड्स क्या होते हैं? देखिए कैपिटल गुड्स की एक चीज याद रखिएगा, कैपिटल गुड्स वो गुड्स होते हैं जो कि इंटरमीडिएट इंटर इंडस्ट्रियल प्रोसेस में होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप जाके मार्केट में कार खरीदते हो तो कार रेडीमेड प्रोडक्ट है, आप उसमें बैठोगे चलाने लगोगे, लेकिन कार में जो लगने वाला टायर है वो टायर लाके कार में लगाना पड़ेगा। वो टायर सीधे सीधे आपका काम का नहीं है, जब वो कार में लग जाएगा तो आपका काम है। तो टायर यहाँ पे कैपिटल गुड है। सिमिलरली वो जो स्टीयरिंग व्हील है वो कैपिटल गुड है। फाइनल गुड में लगने वाले जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनको आप कैपिटल गुड्स बोलते हो। और कैपिटल गुड्स बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कैपिटल गुड के बिना फाइनल गुड बनेगा ही नहीं। तो capital goods six four point six percent घटे हैं। फिर कंज्यूमर ड्यूरेबल्स ये 2.7% घटे हैं। अब कंज्यूमर ड्यूरेबल क्या होता है? अच्छा, कंज्यूमर नॉन ड्यूरेबल भी यहाँ पे आ गया, ये 0.6% घटा है। तो कंज्यूमर ड्यूरेबल और कंज्यूमर नॉन ड्यूरेबल के बीच का फर्क ये है, अब जैसे फॉर एग्जांपल आपने ओवन खरीदा या फ्रिज खरीदा, तो ये ओवन फ्रिज कम से कम 3 4 5 साल चलता है नॉर्मली हर घर में, अनटिल अनलेस आप टाटा बिरला ना हो कि आप 3-3 4-4 महीने में नया मॉडल ले रहे हो। नॉर्मली एक फ्रिज खरीदो, कार खरीदो, ओवन खरीदो, घर में अलमीरा खरीदो, तो ये गुड्स आपके बहुत लंबे समय तक चलेंगे, 5-6 साल तो नॉर्मल है। वहीं पे अगर आप कोई एक ऐसी चीज खरीद के लेके आओ जो थोड़ा कम चले, जैसे आप एक दूध का पैकेट खरीद के लेके आए, आपने चाय बनाई, दूध पिया और खत्म हो गया, तो ये तुरंत यूज हो गया, ठीक है ना। तो ये हो गया कंज्यूमर नॉन ड्यूरेबल। जो लंबा चला वो कंज्यूमर ड्यूरेबल, जो लंबा नहीं चला वो कंज्यूमर नॉन ड्यूरेबल। लेकिन फाइनल यूज में दोनों ही चीजें यूज हो रही हैं।
फिर भाई यूज बेस्ड सेगमेंट की चीजों में ग्रोथ मार्जिनल है, ओवरऑल इंडस्ट्रियल आउटपुट अभी उठ नहीं पाया है, प्राइमरी गुड्स आउटपुट 2.8% है, इंफ्रास्ट्रक्चर और कंस्ट्रक्शन गुड्स 1.7% ही ग्रो किए हैं, इंटरमीडिएट गुड्स 0.3% ग्रो किए हैं, इंडस्ट्रियल आउटपुट 1.3%, 1.34% नवंबर में ज्यादा था। नवंबर 2021 का नवंबर 2020 के कंपैरिजन में इंडस्ट्रियल आउटपुट 1.34% ज्यादा था रिवाइज डाटा के हिसाब से ऑफ नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। ठीक है, देखिए इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का जो डाटा आता है ना वो महीने के बेसिस पे आता है, और महीने के बेसिस पे अलग-अलग सेक्टर्स में ये ग्रोथ हुई, ये कम ग्रोथ हुई। तो एग्जैक्ट डाटा आपको रटने की जरूरत नहीं है, आप बस एक ट्रेंड को यहां पे समझने की कोशिश करो। फिर हम समझते हैं कि इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन होता क्या है। तो ये एक ऐसा इंडेक्स है जो कि इंडिया के अलग-अलग इंडस्ट्रियल सेक्टर्स की ग्रोथ को डॉक्यूमेंट करता है, जिसमें मेन सेक्टर्स आपका मिनरल माइनिंग, इलेक्ट्रिसिटी और मैन्युफैक्चरिंग के होते हैं। इसी इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के अंदर 8 कोर इंडस्ट्रीज आती हैं, जिसको आप इंडेक्स ऑफ कोर इंडस्ट्रीज बोलते हो। ये 8 कोर इंडस्ट्रीज कौन-कौन सी हैं? Electricity, steel, refinery product, crude oil, coal, cement, natural gas, fertiliser. तो total index of industrial product में, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में ये 8 इंडस्ट्रीज 40.27% कंट्रीब्यूट करती हैं। अगर आप इन 8 सेक्टर्स की बात करो तो इन 8 सेक्टर्स के नाम यहां लिखे हुए हैं, और इसमें जो सबसे डोमिनेंट सेक्टर है वो है पेट्रोलियम एंड रिफाइनरी प्रोडक्ट्स। उसके बाद दूसरे नंबर पे आता है आपका इलेक्ट्रिसिटी, उसके बाद तीसरे नंबर पे आता है आपका स्टील, उसके बाद आता है आपका ओवरऑल देखिए तो कोल। तो उसके बाद आप उस हिसाब से देख सकते हैं। ये जो ओवरऑल इंडेक्स 100 है, ये इंडेक्स ऑफ कोर इंडस्ट्रीज की बात हो रही है, और index of core industries, index of industrial production का 40% है ऑलमोस्ट 40.27%। अच्छा, एनएसओ ने, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन ने सितंबर और अक्टूबर 2021 का डाटा दिया। अब आपको यह बताना नहीं चाहिए कि सितंबर अक्टूबर 2021 का डाटा सितंबर 2020 और अक्टूबर 2020 रिस्पेक्टिवली से कंपेयर किया जा रहा है। तो जो आईएपी नंबर्स हैं सितंबर 2021 के, वो कितने हो गए? 4.35% बढ़े पिछले साल के 3.1% से। तो सितंबर 2020 में सितंबर 2019 के कंपैरिजन में ग्रोथ हुई थी 3.1% की, लेकिन सितंबर 2021 में सितंबर 2020 के कंपैरिजन में ग्रोथ हुई है 4.35% की। और सेम यही डाटा आपका अक्टूबर 2021 के लिए यहां लिखा हुआ है। तो कुल मिला के इस बार इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की जो ग्रोथ का डाटा निकल के आ रहा है वो एक्सपेक्टेड से बहुत कम निकल के आ रहा है। जीएस पेपर 3 इंडियन इकोनॉमी में न्यूज काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज में chairman of supreme court panel on Char Dham project quits. देखिए जो चेयरमैन है हाई पावर्ड कमेटी के, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने अपॉइंट किया था चार धाम रोड वाइडनिंग प्रोजेक्ट के लिए, जिनका नाम है रवि चोपड़ा साहब, इन्होंने अपनी पोस्ट से रिजाइन कर दिया।
इनका यह बोलना है रवि चोपड़ा साहब का 27 जनवरी के लेटर में कि भैया हिमालयाज को प्रोटेक्ट करने के लिए जो पैनल बनाया गया है ये प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा और हिमालय को शैटर करने के, तबाह करने के लिए डिसीजन ले लिए गए हैं। अभी के लिए उत्तराखंड में Char Dham highway project execute किया जा रहा है जिसमें चार हिंदू श्राइन्स हैं, गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ। अगस्त 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने बनाया था एक high powered committee to analyse the impact of Char Dham project, और इस Char Dham प्रोजेक्ट ने बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए थे। अब देखिए इस पैनल में जब बातचीत चल रही थी ना, तो रवि चोपड़ा साहब चाहते हैं कि जो Char Dham प्रोजेक्ट की जो मैक्सिमम विड्थ हो ना वो 5.5 मीटर हो, जो हाईवेज है उनकी विड्थ 5.5 मीटर से ज्यादा ना हो। लेकिन जो मेजॉरिटी पैनल है उसने सजेस्ट कर दिया 12 मीटर। अब आप बोलोगे मेजॉरिटी पैनल, तो देखिए ये जो सुप्रीम कोर्ट द्वारा अपॉइंटेड पैनल है ना, इसमें भी जो व्यू पॉइंट है बटा हुआ है। जो हेड है इसके रवि चोपड़ा साहब और एक दो और लिमिटेड अमाउंट ऑफ लोग हैं, वो चाहते हैं कि हिमालय में जो हाईवे बन रहा है इसकी मैक्सिमम विड्थ साढ़े पांच मीटर की हो। लेकिन सरकार का ये बोलना है कि भैया साढ़े पांच मीटर की विड्थ में ये डिफेंस व्हीकल कैसे पास करेंगे, हमें ब्रह्मोस मिसाइल अगर पहुंचानी हो लद्दाख बॉर्डर तक तो हम कैसे पहुंचाएंगे, ठीक है ना। ऊपर से चाइना घुसपैठ कर रहा है, कुछ दिन पहले तो सुप्रीम कोर्ट में जाके ओवरऑल देश की नेशनल सिक्योरिटी के लिए हमारी सरकार को बोलना पड़ गया कि भाई हम कैसे अपने हथियार वगैरह लेके जाएंगे, तो उस समय सुप्रीम कोर्ट ने परमिशन दे दी थी। अभी के लिए फिलहाल आप ये समझिए कि 14 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट ने लिमिटेड डायमेंशंस में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को परमिशन दे दी थी कि भैया जो 899 किलोमीटर लंबा Char Dham प्रोजेक्ट है इसकी लिमिटेड रोड्स को आप वाइडन कर सकते हो। यहां पे रवि चोपड़ा साहब का यह बोलना है कि ये हाई पावर्ड कमेटी ठीक तरीके से काम नहीं कर पा रही है। जो high powered panel supreme court द्वारा बनाया गया है उसके ज्यादातर जो मेजॉरिटी ऑफ मेंबर्स हैं वो ये बोल रहे हैं कि 12 मीटर तक सड़क चौड़ी हो सकती है, लेकिन जो इसके हेड है रवि चोपड़ा साहब वो बोल रहे हैं कि मैक्सिमम सड़क की चौड़ाई साढ़े पांच मीटर होनी चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए, नहीं तो हिमालयाज बर्बाद हो जाएंगे। अब ओवरऑल इतना फ्रस्ट्रेट हो गया यहाँ पे रवि चोपड़ा साहब कि उन्होंने इस पैनल से रिजाइन कर दिया और बोल दिया है कि भाई यहाँ पे जो कुछ भी हो रहा है हिमालय को तबाह किया जा रहा है। अब समझते हैं यहाँ पे एक्चुअली में हो क्या रहा है। देखिए मैं आपको एक और बात बता दूं, ये जो टोटल पांच सड़कें हैं ना, इन पांच सड़कों में तीन स्ट्रेटेजिक डिफेंस रोड मानी गई हैं और दो नॉन डिफेंस स्ट्रेचेस माने गए। इन तीन स्ट्रेटेजिक डिफेंस रोड्स में से रवि चोपड़ा वाले पैनल का जो एम्बिट था वो छीन लिया गया था। रवि चोपड़ा वाले पैनल का एम्बिट केवल दो नॉन डिफेंस स्ट्रेचेस तक था, ठीक है, मतलब डिफेंस रोड को आप चौड़ा कर सकते हो overall according to the directions of Supreme Court. सरकार का लॉजिक भी सही है कि हम केवल कनेक्टिविटी नहीं बढ़ा रहे हैं, हमें ओवरऑल अपनी फोर्सेस को भी मोबिलाइज करके इस रास्ते से बॉर्डर के थ्रू पहुंचाना है, नहीं तो कल की डेट में चाइना और घुस के इलाका कब्जा लेगा। अब यहां पे देखते हैं कि पांच स्ट्रेचेस कौन-कौन से। वैसे तो ओवरऑल अगर आप देखो तो पैकेज वन, पैकेज टू, सात पैकेज आपको नजर आएंगे। पहला पैकेज 140 किलोमीटर का ऋषिकेश टू रुद्रप्रयाग, ये ऋषिकेश दिख रहा है आपको, यहाँ से रुद्रप्रयाग का जो रास्ता है ओवरऑल ये है आपका 140 किलोमीटर का, तो ये से ले ये पैकेज नंबर है वन। फिर आता है package number two Rudraprayag to Mana village. तो रुद्रप्रयाग टू माना विलेज ये है आपका पैकेज नंबर टू, ये जो ये वाला रास्ता जा रहा है, ठीक है, माना विलेज पड़ता है आपका बद्रीनाथ में। फिर पैकेज थ्री है 144 किलोमीटर ऋषिकेश टू धरासू। तो ऋषिकेश टू धरासू मतलब कि आप यहाँ से निकले ऋषिकेश से और पहुँच गए कहाँ पे, आप धरासू पहुँच गए। ये है पैकेज नंबर थ्री 144 किलोमीटर का। फिर है पैकेज नंबर फोर 124 किलोमीटर का धरासू टू गंगोत्री। तो यहाँ से निकले धरासू से और ये पहुँच गए आप गंगोत्री। तो ये क्या है आपका, ये है आपका पैकेज नंबर फोर। फिर पैकेज नंबर फाइव है धरासू टू यमुनोत्री। तो धरासू से निकले और पहुँच गए यमुनोत्री। तो ये है आपका पैकेज नंबर फाइव। फिर पैकेज नंबर सिक्स है रुद्रप्रयाग टू गौरीटंड। तो फिर एक पैकेज नंबर सात आपको नजर आ रहा है पिथौरागढ़ टू टनकपुर। अब ये जो ओवरऑल हिमालयाज का इलाका है, डिफिकल्ट टेरेन है, पहाड़ों के बीच से होके रास्ता निकलता है, तो इस रास्ते के ऊपर सड़क बनाना जरूरी है। और आप थोड़ा ही आगे चले जाओ तो उत्तराखंड के बॉर्डर पे आपको दिख जाएगा यहाँ पे ओवरऑल चाइना। तो चाइना के साथ हमारे बॉर्डर सिक्योर हो सके, इसलिए यहाँ पे ऐसी सड़कें बनाना बहुत जरूरी है जिससे हमारी आर्मी इन इलाकों में मोबिलाइज हो सके, क्योंकि चाइना कभी भी कुछ भी कर सकता है। अब ऐसे केसेस में अगर एक पैनल ये बोलता है कि आप सड़कों की विड्थ साढ़े पांच मीटर ही रख सकते हो, तो साढ़े पांच मीटर की विड्थ वाली सड़क से एक फुल्ली लोडेड ट्रक जिसके ऊपर मशीनरी चढ़ी हो उसका निकलना ही मुश्किल हो पाएगा। तो एक प्रॉपर हाईवे चाहिए बड़े, आप कह लो, हथियारों को बॉर्डर तक पहुँचाने के लिए। तो इस रिस्पेक्ट में भी ये प्रोजेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट था। फिलहाल के लिए पैनल की रवि चोपड़ा की बात माने तो इन्वायरमेंट के लिए खतरनाक है, और नो डाउट देखिए इस प्रकार के प्रोजेक्ट्स इन्वायरमेंट के लिए तो खतरनाक होते हैं। रवि चोपड़ा यहाँ पे गलत नहीं बोल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आपके लिए एनवायरमेंट ज्यादा जरूरी है, देश की सिक्योरिटी ज्यादा जरूरी है, ओवरऑल हमारे बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर को गार्ड करना ज्यादा जरूरी है। ऐसे बहुत से फैसेट्स निकल के आते हैं। अब ये तो परसेप्शन पे डिपेंड होता है एक इंडिविजुअल के कि क्या सही है क्या गलत है। आप अपना परसेप्शन नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। जीएस पेपर टू और थ्री में न्यूज आपको काम आएगी। फिर नेक्स्ट चीज, faith schools to stay out of RTE ambit. Supreme court में रिसेंटली एक पिटीशन फाइल की गई और इस पिटीशन में रिक्वेस्ट की गई कि राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 का एम्बिट वैदिक पाठशाला, मदरसा और institutions imparting religious ambit, religious education तक भी जाना चाहिए। अगर आप बात करो right to children, right of children to free and compulsory education act 2009, इसके क्लॉज वन का अगर आप सब क्लॉज फोर देखो और फाइव देखो तो फोर में लिखा है subject to provisions of article 29 and 30 of the constitution, cultural and educational rights. और इसके सब क्लॉज फाइव में लिखा है कि मदरसा, वैदिक पाठशाला और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस जो कि रिलीजियस एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं वहाँ पे RTE एक्ट लागू नहीं होगा, मतलब वहाँ पे सीटें रिजर्व गरीब बच्चों के लिए नहीं की जाएँगी। तो पिटीशन यहाँ पहुँची है सुप्रीम कोर्ट में कि कक्षा एट से लेके कक्षा आठ तक जो पढ़ाई का कोर्स है, करिकुला है, वो सेम होना चाहिए सारे कॉलेजेस में और वहाँ पे भी RTE एक्ट लागू होना चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच जिसको हेड कर रहे थे जस्टिस एल नागेश्वर राव, इन्होंने बोला कि देखिए भाई, हम इस पिटीशन को एंटरटेन नहीं कर रहे हैं। ओवरऑल अगर आपको इस पिटीशन के बेसिस पे लड़ना है तो आप supreme court, sorry high court, concern high court में जाके लड़ सकते हो। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्टली फंडामेंटल राइट के वॉयलेशन को ना मानते हुए इस पिटीशन को एंटरटेन नहीं किया। देखिए, पिटीशंस डायरेक्टली आप सुप्रीम कोर्ट में तब फाइल कर सकते हो जब आपका फंडामेंटल राइट वॉयलेट हो रहा हो। तो यहाँ पे पिटिशनर्स ने यही बोला कि भैया देखिए फंडामेंटल राइट वॉयलेट हो रहा है। ये जो सेक्शन 2009 है आपका, RTE एक्ट 2009 है, इसका section 1 clause 4 and 1 clause 5, ये मैंने आपको बता दिया। इन दोनों में ओवरऑल रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस की जो एजुकेशन है वहाँ पे RTE एक्ट को एग्जेम्प्ट कर रखा है, वहाँ पे गरीब बच्चों के लिए सीटें रिजर्व नहीं, वो भी रिजर्व होनी चाहिए, तभी फंडामेंटल राइट सेव होंगे। इस पर्टिकुलर चीज में इंटरवीन करने से अभी के लिए सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि अगर जाना चाहते हैं तो हाई कोर्ट जा सकते हैं। नेक्स्ट बाई नेवी की मिलान एक्सरसाइज के रिस्पेक्ट में न्यूज है। 46 कंट्रीज मिलके नेवी की मिलान एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करेंगे। देखिए, इंडियन नेवी अपना ट्वेल्थ प्रेसिडेंशियल फ्लीट रिव्यू को कंडक्ट करेगा 21 फरवरी विशाखापट्टनम में। ठीक है भाई, अब आपको समझना पड़ेगा कि ये फ्लीट रिव्यू क्या होता है। एक होता है प्रेसिडेंशियल फ्लीट रिव्यू, जिस प्रकार से रिपब्लिक डे में क्या होता है कि भाई हमारे प्रेसिडेंट साहब खड़े हैं और उसके सामने से झांकियाँ निकल रही हैं, हमारी बड़ी बड़ी आर्मी कंटिंजेंट के जो सोल्जर्स हैं वो मार्च करते हुए जा रहे हैं। उसी प्रकार से नेवी में होता है प्रेसिडेंशियल फ्लीट रिव्यू। तो एक शिप के ऊपर प्रेसिडेंट साहब खड़े होंगे और बाकी शिप वहाँ पे अपनी कैपेबिलिटीज को शोकेस करेंगे। तो इसको आप बोलते हो प्रेसिडेंशियल फ्लीट रिव्यू। इंडिया का 12वां प्रेसिडेंशियल फ्लीट रिव्यू 21 फरवरी को हो रहा है विशाखापट्टनम में, ठीक है ना। और उसके कुछ दिन बाद होगी लार्जेस्ट मल्टीलैटरल नेवी एक्सरसाइज इस रीजन में, और इस एक्सरसाइज को नाम दिया गया है मिलान 2022, जिसमें बहुत बड़ी बड़ी मेजर नेवी, सारी quad countries, Russia, West Asia की बहुत सी कंट्रीज यहाँ पे पार्टिसिपेट करेगी। रशिया एक एक से समय पे एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट कर रहा है जिस समय पे यूक्रेन में क्राइसिस चल रही है, मतलब इंडिया का रशिया की सपोर्ट पूरा है। लेकिन इंडिया ने at the same point of time US को भी यहाँ पे इन्वाइट किया। तो ये जो एक्सरसाइज मिलान है ये होगा 25 फरवरी से 4 मार्च, जिसमें एक्सपेक्टेड है कि भाई 46 कंट्रीज पार्टिसिपेट करेंगे। वैसे तो अब तक 46 कंट्रीज को इनविटेशन भेजा गया है और एक्सेप्ट किया है इनविटेशन 35 कंट्रीज ने, और भी कंट्रीज यहाँ पे इनविटेशन मोस्ट प्रोबेबली एक्सेप्ट करेंगे। अब रशिया को लेके यूएस रिजेक्ट कर दे तो बात अलग है, लेकिन यूएस रिजेक्ट करने वाला नहीं है। यूएस के लिए इंडिया स्ट्रेटेजिकली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जो वन लाइनर टाइप के एग्जाम होते हैं ना, एसएससी और बाकी बैंक पीओ टाइप के, उसमें याद रखिएगा कि 12वीं प्रेसिडेंशियल फ्लीट रिव्यू हो रही है 21 फरवरी को और एक्सरसाइज मिलान हो रही है फ्रॉम 25 फरवरी टू 4 मार्च। इस प्रकार के वन लाइनर क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं। यहाँ पे जिन जिन नेशंस को इन्वाइट किया गया वो इंडियन ओशन के लिटोरल स्टेट्स हैं, साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज हैं। जो 2020 एडिशन होना था एक्सरसाइज का, उसमें 41 कंट्रीज को इन्वाइट किया गया था, 30 कंट्रीज ने अपने पार्टिसिपेशन को कंफर्म किया गया था, लेकिन कंफर्म किया था, लेकिन पैंडेमिक की वजह से 2020 का एक्सरसाइज नहीं हो पाई। लेकिन ये जो मिलान 2022 है ये जरूर यहाँ पे कंडक्ट हो रही है। पहले जो एक्सरसाइजेस थी वो अंडमान निकोबार में कंडक्ट की गई थी, लेकिन इस बार विशाखापट्टनम में की जा रही है, क्योंकि विशाखापट्टनम में इंफ्रास्ट्रक्चर इंडियन नेवी के पास ज्यादा अच्छा है, ज्यादा जगह है ओवरऑल एक्सरसाइज को कंडक्ट करने के लिए।
अब आप बोलोगे कि अंडमान एंड निकोबार में जगह कैसे नहीं है सर, इतना बड़ा समुंदर है। तो देखिए ये एक्सरसाइजेस दो जगहों पे होती हैं, एक तो हार्बर फेस की एक्सरसाइज होती है, दूसरा सी फेस की एक्सरसाइज होती है। तो हार्बर फेस की एक्सरसाइज होगी 25 फरवरी से 28 फरवरी और सी फेस की एक्सरसाइज होगी 1 मार्च से 4 मार्च। तो दोनों ही के कंटेक्स्ट में जो इंफ्रास्ट्रक्चर जबरदस्त है इंडिया के पास, वो विशाखापट्टनम में ज्यादा अच्छा है। यहाँ पे इंडियन नेवी अपनी deep submergence rescue vessel capabilities को भी दिखाएगा। Deep submergence rescue vessel capabilities क्या है? तो कल की डेट में हमारी कोई सबमरीन पानी के नीचे चल रही हो, वहां कोई एक्सीडेंट हो जाए, तो वहां पे फंसे हुए लोगों और सबमरीन को बचाने के लिए भी इंडिया के पास कैपेबिलिटी है और इस कैपेबिलिटी को इन एक्सरसाइज में शोकेस किया जाएगा। फ्लीट रिव्यू की बात कर लें तो देखिए एक प्रेसिडेंट के टेन्योर के दौरान कम से कम एक बार तो फ्लीट रिव्यू होता ही है। इंडिपेंडेंस से लेकर अब तक 11 प्रेसिडेंशियल फ्लीट रिव्यूज हो चुके हैं। ये जो 21 फरवरी को हो रहा है ये 12वां है। और दो इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यूज हुए हैं, एक 2011 में, एक 2016 में। फ्लीट रिव्यू, एक प्रेसिडेंशियल फ्लीट रिव्यू की इंपॉर्टेंस रिपब्लिक डे परेड के बाद आती है। रिपब्लिक डे परेड के बाद एक बड़ा इंपॉर्टेंट इवेंट माना जाता है इस international fleet presidential fleet review को, टू बी प्रिसाइज। यहाँ पे 60 शिप्स नेवी के, कोस्ट गार्ड के, शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के, national institute of ocean technology के पार्टिसिपेट करेंगे। पहला फ्लीट रिव्यू हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में, जब हमारे प्रेसिडेंट थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ओके, पिछले कुछ सालों में इंडिया नेवी ने अपने इंगेजमेंट्स को बहुत हद तक बढ़ाया है। इंडो पैसिफिक की बहुत सी कंट्रीज इंडियन नेवी के साथ इंगेजमेंट करने के लिए बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है। हमने बहुत सारे लॉजिस्टिकल सपोर्ट एग्रीमेंट्स दूसरी कंट्रीज के साथ साइन किए हैं, वाइट शिपिंग एग्रीमेंट साइन किए हैं। तो मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस हमने बढ़ाई है। नेवी पावर में इंडिया धीरे धीरे करके ग्रो कर रहा है। नो डाउट हम लोग चाइना से, यूएस, रशिया से पीछे हैं, लेकिन हम लोग धीरे धीरे सस्टेनेबली ग्रो कर रहे हैं। जीएस पेपर थ्री डिफेंस में ये चीज काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है collective action key to new Indo Pacific strategy. यहां पे बाइडेन अपनी इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी को बता रहे हैं और इनका यह बोलना है कि इंडो पैसिफिक के इलाके की जो परेशानी है उसको कोई एक कंट्री सिंगल हैंडेडली सॉल्व नहीं कर सकती। इसको सॉल्व करने के लिए कलेक्टिव एफर्ट लगेगा और इस कलेक्टिव एफर्ट के थ्रू हम लोग चाइना की असर्टिवनेस, पैंडेमिक और क्लाइमेट चेंज जैसी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो यूएस की रिलेशनशिप इस पूरे इंडो पैसिफिक रीजन में एक नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर की तरह की जाएगी और कलेक्टिवली की जाएगी, ठीक है ना। इसमें बहुत से फैसेट्स हैं, जैसे कि क्वाड एक बिलियन कोविड नाइनटीन वैक्सीन बनाएगा और पूरी दुनिया में बांटेगा। ओवरऑल जब यूएस से यह सवाल पूछा गया कि क्या इंडो पैसिफिक की कंट्रीज आपके साथ कोऑर्डिनेट करेंगी चाइना के अगेंस्ट, तो यूएस ने रिस्पॉन्स दिया कि बिल्कुल करेंगी। चाइना ने इंडिया के साथ जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे किया है उसके चलते इंडिया बहुत हद तक यूएस के फेवर में आ गया है। चाइना ताइवान के साथ जो कर रहा है, चाइना जिस प्रकार के इकोनॉमिक सैंक्शंस लगा रहा है ऑस्ट्रेलिया के ऊपर, चाइना वियतनाम ईस्ट और साउथ चाइना सी में फिलीपींस, इंडोनेशिया जैसी कंट्रीज के साथ जो कर रहा है, नो डाउट ये सारी की सारी कंट्रीज यूएस के फेवर में आएंगी। बहुत हद तक यूएस की जो थॉट प्रोसेस है ना, as far as security is concern, सही है।
नो डाउट चाइना के बुलिंग नेशन, बुलिंग आप कह लो एटीट्यूड और असर्टिवनेस के अगेंस्ट ये कंट्रीज यूएस के साथ इंडो पैसिफिक में अलाइन हो रही हैं। और यूएस चाहता है कि इंडो पैसिफिक एक फ्री और open connected prosperous secure resilient. अब ये कहने की बातें होती हैं, चाइना एक लिमिट से ज्यादा ताकतवर होगा तो यूएस कमजोर होगा, तो चाइना के इफेक्ट को पुश बैक करने के लिए यूएस यहाँ पे स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप्स करता हुआ नजर आ रहा है। और इस कंसेप्ट को यहाँ पे नाम लिया गया है इंटीग्रेटेड डिटरेंस। तो यूएस के सीक्रेट ये सिक्योरिटी प्लान में इंटीग्रेटेड डिटरेंस है, मतलब इंडो पैसिफिक की सारी कंट्रीज मिलकर चाइना की असर्टिवनेस और कोअर्शन के अगेंस्ट एक फ्रंट बनाएंगी ताकि एक लिमिट से ज्यादा ये चाइना परेशान ना कर सके बाकी कंट्रीज को। डेफिनेशन क्या है इंटीग्रेटेड डिफेंस की? It may be defined as being able to draw on the capabilities of not just the military but the federal agencies, partner nations and allies as well. तो मिलिट्री के साथ साथ जो आपके बाकी पार्टनर कंट्रीज हैं, जो आपके अलाइज हैं, उनकी जो फेडरल एजेंसीज हैं, ये सब मिल के मिलिट्री और नॉन मिलिट्री टोल मिला के आप किसी कंट्री के कोअर्सिव बिहेवियर को पुश बैक करो, इसको आप बोलते हो integrated deterrence. GS paper two international relations में न्यूज आपको काम आएगी। फिर भाई यूएस ओवरऑल अफगानिस्तान के सात बिलियन डॉलर का आधा साढ़े तीन बिलियन डॉलर खा गया। अफगानिस्तान की सरकार के सात बिलियन डॉलर के रिजर्व पड़े थे यूनाइटेड स्टेट्स में। अब यूनाइटेड स्टेट्स में एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पास कर रहे हैं उनके प्रेसिडेंट जो बाइडन, और बोल रहे हैं कि सितंबर 11 2001 को जो टेरर अटैक्स हुए थे यूएस के अंदर, उसमें जिन लोगों को भी नुकसान हुआ था उनको साढ़े तीन बिलियन डॉलर बांटा जाएगा। और ये साढ़े तीन बिलियन डॉलर में किसको कितना पैसा मिलेगा वो डिसाइड करेगी यूएस की फेडरल कोर्ट, वो सरकार डिसाइड नहीं करेगी। हालांकि एक बात तो यहाँ पे क्लियर है कि फ्राइडे को, मतलब कह लीजिए कल, आज तो सैटरडे हो गया है, तो फ्राइडे को जो बाइडन साहब ने साइन किया एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर, और इसके थ्रू यूएस फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में जो भी पैसा पड़ा हुआ है अफगानिस्तान की सरकार का सात बिलियन डॉलर, इसमें से साढ़े तीन बिलियन डॉलर तो अफगानिस्तान के लोगों के ऊपर ही खर्च किया जाएगा थ्रू इंटरनेशनल एनजीओ, और बाकी साढ़े तीन बिलियन डॉलर है वो Federal Reserve Bank of New York के कंसोलिडेटेड अकाउंट में चला जाएगा, और वहां से फेडरल कोर्ट की रूलिंग के हिसाब से ये पैसा नाइन इलेवन के विक्टिम्स के जो किथ एंड किन है उनके अंदर बांट दिया जाएगा। अब देखिए ये बहुत हद तक एक पॉलिटिकल स्टेप भी है, क्योंकि पिछले कुछ एक दो सालों में जो बाइडन जब से प्रेसिडेंट बने हैं तब से जो बाइडन को इस पर्टिकुलर चीज के लिए क्रिटिसाइज किया गया है कि इन्होंने अफगानिस्तान में यूएस का उल्लू बनवा दिया। यूएस ने अपना बहुत सारा एसेट्स अफगानिस्तान में इन्वेस्ट किया, यूएस को पैसों का बहुत नुकसान हुआ, मिलिट्री कॉस्ट बहुत ज्यादा लगी। तो इस रिस्पेक्ट में अफगानिस्तान का साढ़े तीन बिलियन डॉलर जो बाइडन ने अपने पास रख लिया। जो बाइडन तो अब बोल देंगे जो बाइडन पॉलिटिकली कि भाई तुम मेरे पर इल्जाम लगा रहे हो कि मैंने पैसा वेस्ट कर दिया, लो साढ़े तीन बिलियन डॉलर इनका हमने अपने पास रख लिया, और बड़े तरीके से अपने पास रखा। साढ़े तीन बिलियन डॉलर नाइन इलेवन के विक्टिम्स को, जो भी फेडरल कोर्ट जिस हिसाब से भी डिसीजन देगा, पैसा नाइन इलेवन के विक्टिम्स को यहाँ पे दे दिया जाएगा। अब ऐसा नहीं है कि यूएस में कोई एजेंसी पैसा दे नहीं रही अफगानिस्तान में। यूएस की एक एजेंसी है United States Agency for International Development, इसने 2022 के शुरुआत में ही 308 million dollar humanitarian aid Afghanistan को देने का प्रोग्रेस किया है। अभी के लिए अफगानिस्तान में जो सबसे बड़ा प्रोवाइडर है ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस का वो यूएस है।
अक्टूबर 2020 से लेकर अब तक यूएस सात सौ बयासी मिलियन डॉलर दे चुका है, लेकिन देने के बाद भी गाली खा रहा है। तो जो बाइडन ने सीधे सीधे बोला कि बहुत सही, साढ़े तीन बिलियन डॉलर हम अपने लोगों में बांट देंगे। यूएस फेडरल कोर्ट की रूलिंग के हिसाब से बचा साढ़े तीन बिलियन डॉलर अफगानिस्तान के लोगों तक पहुंचा देंगे इंटरनेशनल एनजीओ के थ्रू। अब इस बात पे लेके जो बाइडन को क्रिटिसाइज किया जा रहा है, तो जो बाइडन का आप एक पॉलिटिकल स्टेप समझ सकते हो। जो बाइडन ने बोला कि तुम मुझे क्रिटिसाइज कर रहे थे कि मैंने यूएस का पैसा बर्बाद किया, ये लो मैं अफगानिस्तान का पैसा यूएस में ले आ रहा हूँ। GS paper two international relations में न्यूज आपको काम आएगी। So thank you for watching friends, इतनी ही न्यूज़ेस थी आज आपके लिए। आई होप आपको कुछ ना कुछ मजा आया हो इस लेक्चर में। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे दिया हुआ है। ज्यादा से ज्यादा लोग साथ इस लेक्चर को शेयर करिएगा दोस्तों। Have a great day, good bye.